हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने ही चैनल टॉक्स फॉर यू में। दोस्तों आज का video St Xavier's College Ranchi के इंटरमीडिएट सेक्शन के लिए है और आज के इस वीडियो में इससे रिलेटेड मैं आप सभी को कुछ अपडेट्स देने जा रहा हूं। ठीक है, वैसे आप सभी ने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि क्या अपडेट है, तो चलिए फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले जो स्टूडेंट्स हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि इस तरह का हेल्पफुल वीडियो और साथ ही साथ St Xavier's College Ranchi के इंटरमीडिएट सेक्शन से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। ठीक है, और साथ में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram ग्रुप का लिंक भी है, तो जा करके ज्वाइन कर लेना। वहाँ पे मैं मिलूंगा, आप वहाँ पे किसी भी तरह का क्वेरी हो, डाउट्स हो, क्वेश्चन हो तो मेरे साथ शेयर कर सकते हो। ठीक है, तो सबसे पहले दोस्तों मैं बात करना चाहूँगा Commerce स्ट्रीम का सेकेंड सिलेक्शन लिस्ट के बारे में। ठीक है, तो यहाँ पर उससे रिलेटेड जो है कुछ इन्फॉर्मेशन आया हुआ है, मैं आप सभी को बता दूं। देखिए यहाँ पे कहा गया है कि कुछ सीटें जो है अवेलेबल है Commerce स्ट्रीम में, लेकिन उसके लिए यहाँ पे कोई सेकेंड लिस्ट निकाला नहीं जा रहा है। उसके लिए क्या कहा गया है वो भी देख लीजिए। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स है, स्टूडेंट्स है जिन्होंने फॉर्म अप्लाई किया हुआ है, तो वैसे स्टूडेंट टेंथ क्लास का मार्कशीट को लेकर के प्रिंसिपल से मिल सकते हैं। वहाँ पे डिसाइड किया जाएगा कि आपका एडमिशन लेना है या फिर नहीं लेना है। मतलब कि अच्छे मार्क्स होंगे तो आपका ज़रूर एडमिशन हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे उसके बाद इन्होंने कहा है कि जो पहले आएंगे उनका एडमिशन पहले होगा। ठीक है, मतलब कि पहले आओ पहले पाओ वाला सिस्टम यहाँ पे चलने वाला है। ठीक है, तो दोस्तों आप सभी को समझ में आ गया होगा कि Commerce स्ट्रीम के लिए सेकेंड लिस्ट नहीं आने वाला है। आपको कॉलेज जाना होगा अगर आपका एडमिशन नहीं हुआ है, मतलब कि आपका सिलेक्शन लिस्ट में नाम नहीं आया था और आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो कॉलेज जा करके प्रिंसिपल से मिल सकते हैं। उसके लिए आपको टेंथ क्लास का मार्कशीट लेते जाना होगा। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया ये चीज़। उसके बाद चलिए मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ दूसरा अपडेट। दूसरा अपडेट क्या है वो आप यहाँ पे ध्यान से देखिए। इन्होंने जो है orientationprogram के लिए आपका यहाँ पे डेट निकाल दिया है। इसके साथ ही साथ एकेडमिक सेशन 2024 से 26 का जो है classes कब से स्टार्ट होंगे उसका भी डेट यहाँ पे निकाल दिया गया है। तो चलिए मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ और सभी चीज़ें हैं जो आपको बताता हूँ। ठीक है, तो देखिए ये जो नोटिस आप देख रहे हैं ये St Xavier's College Ranchi ने जारी किया है। ठीक है, यहाँ पे आपको orientationprogram का जो है शेड्यूल देखने को मिल जाएगा और साथ ही साथ classes का भी यहाँ पे जो है टाइम टेबल या फिर कहें शेड्यूल देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे orientationprogram के बारे में। तो आपका orientationprogram जो है 6 जुलाई को शेड्यूल किया गया है। ठीक है, साथ में orientationprogram कहाँ पे होगा वो भी बताया गया है, यहाँ पे देख लीजिए, Francis C D Brower auditorium. ठीक है, तो ये आपका जो है पैलेस हो गया। आपको अगर नहीं मालूम होगा वहाँ पे तो वहाँ पे आप गार्ड या फिर किसी टीचर या फिर किसी भी स्टाफ से भी पता करके पहुँच सकते हो। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे टाइम दिया गया है तो वो भी स्ट्रीम वाइज है। यहाँ पे ध्यान रखिएगा 9 बजे से साढ़े दस बजे जो है आर्ट्स का होगा यहाँ पे, और 11 से साढ़े बारह Commerce का, और 2 से साढ़े तीन बजे तक साइंस का चलेगा। ठीक है, उसके बाद बहुत सारे स्टूडेंट्स का जो है कमेंट्स आ रहा था कि यहाँ पे कौन सा यूनिफॉर्म या फिर ड्रेस कोड रहने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं आप सभी को बता दूँ कि अगर आपके पास अभी यूनिफॉर्म नहीं है तो आप कोई भी डिसेंट सा ड्रेस में जा सकते हैं, मतलब कि सिंपल कोई सा भी ड्रेस हो तो चलेगा। ठीक है, यहाँ पे कॉलेज का यूनिफॉर्म मैंडेटरी नहीं किया गया है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि orientationprogram कब होने वाला है, कहाँ होने वाला है और कब होने वाला है। ये तीनों का आंसर मिल गया होगा।
तो चलिए अब आपको मैं बताता हूँ कि आपका जो है यहाँ पे कब से classes start होंगे। तो आपका जो classes है यहाँ पे आठ जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा। उसके लिए भी आपको यहाँ पे स्ट्रीम वाइज जो है टाइम टेबल देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आर्ट्स का यहाँ पे छः बजे सुबह में छः बजकर पैंतीस मिनट से दस बजकर पचास मिनट तक चलेगा। वहीं पे Commerce का छः बजकर पैंतीस मिनट से दस बजकर पचास मिनट तक चलेगा, ठीक है। लेकिन साइंस का थोड़ा सा अलग है, यहाँ पे देखिएगा साइंस का दस बजे सुबह से चार बजे यहाँ पे शाम तक, मतलब कि दस से चार बजे का यहाँ पे टाइम रहने वाला है, ठीक है। तो ध्यान रहे कि आपका यहाँ पे आठ जुलाई से classes start हो रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ और भी नोट्स करके दिया गया है, इसको भी आप ध्यान से देखिएगा। अटेंड द classes regularly, ठीक है। यहाँ पे कहा गया है कि जब से यहाँ पे क्लास स्टार्ट हो जाएंगे तो आपको classes रेगुलरली यहाँ पे अटेंड करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आ, कहा गया है कम इन प्रॉपर और decent dress if you don't have uniform, ठीक है। अभी अगर आपने अपना जो कॉलेज का यूनिफॉर्म है अगर आप बनवा लिए हैं तो कॉलेज में आप जो है प्रॉपर यूनिफॉर्म में आइए, और अगर आपके पास अभी तक नहीं बना है तो आप कोई सा भी सिंपल सा ड्रेस कोड में आ सकते हैं। लेकिन एक सप्ताह के अंदर अंदर जो है आपको यहाँ पे कह दिया जाएगा कि आपका जो यूनिफॉर्म है उसको अच्छे से बनवा लीजिए और उसी में आइए, ठीक है। तो जितना जल्दी हो आप यहाँ पे अपना यूनिफॉर्म तैयार कर लीजिए, उसके बाद ही कॉलेज जाइए तो अच्छा रहेगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कहा गया है the college uniforms are available near by college gate. देखिए यहाँ पर बताया गया है कि अगर अभी तक आपने जो है यूनिफॉर्म्स नहीं लिया है तो कॉलेज के गेट के आसपास काफ़ी सारे यहाँ पे दुकान हैं, आप जा कर के वहाँ से ले सकते हैं, ठीक है। वैसे मैंने एक video बनाया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा, जो कि यूनिफॉर्म से रिलेटेड है, उस video का लिंक जो है इस video के आई बटन में देखने को मिल जाएगा, आप क्लिक करके देख लीजिए। वहाँ पे आपको अच्छे दामों में सारे जो है यूनिफॉर्म मिल जाएंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे और एक जो है ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, यहाँ पे कहा गया है download print and wear your temporary ID card. देखिए अभी आपको कॉलेज में नहीं मिलेगा, मतलब कुछ दिनों के बाद मिल जाएगा जो है आपका परमानेंट आईडी कार्ड, लेकिन अभी आपकी वेबसाइट में अवेलेबल हो गया होगा आपका टेम्पररी आईडी कार्ड, तो आपको डाउनलोड कर लेना है और प्रिंट आउट करा के आपको एक आईडी कार्ड का फ्रेम या फिर जो है आप गले में पहनते हैं वो आपको ले लेना है और उसमें डाल करके आपको कॉलेज पहन करके जाना है, ठीक है। ये यहाँ पे अनिवार्य है। तो I hope दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा सभी चीज़ें कि कब से आपका classes start हो रहे हैं, क्या टाइम टेबल है और क्या यहाँ पे करना अनिवार्य है। तो आज के video में बस इतना ही। अगर इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट्स एंड कुछ भी क्वेश्चन हो तो कमेंट करके जरूर पूछ लेना या फिर Telegram ग्रुप में भी पूछ सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।